नमस्कार उत्राखर्ण मैं भावना स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूटूब चैनल पर कैसे हैं आप सब मुझे जरूर बताएगा तो आज है 24 जनवरी तो सबसे पहले मेरी तरफ से आप सभी को बेटी दिवस की हार्दिक सुपकामना है मैंने तो आपको विश्च कंड़ी जर्ण चैनल रह थि क्या एक बनाएंगे लेकिन डीले हो जा रहा था लेकिन कंड़ी को संडे को फाइनली हमने कर भी दिया कि हम लोग बनाना अटागा लेकिन मने जिता बेशन ने जो है मैंने दनिया और पूदिन बारिक से काट लिया है और आज मैं आपके साथ म जैसे भी आपना फरुजी आपे लिंगा गिर दो ना भी मैं रहु मेकल इस सम्पल वेड में ही ंदोनी आपने कand poner नहीं जए yakप कांशनी कामना वाहिए लेकिन पीर प्रॉड् positivo को प्माने ही बनान तो झाल लगाना उया को पहली जाई कि आपना डिया है हुगente बेसन डाल दिया था और इसमें मैंने हलका सा नमक भी डाला और हल्का सा हल्दी डाला हुआ है तो भस घोलते यार करने के बाद मैंने आलू भी छिल दिये हैं और अलू जब तक थंडे हूंगे तब तक मैं जो है ब्रैट को कट कर लूँगी और फटह मिर को याद आ रही थी बंदनाषा कि मैंने ब्रैट पकॉड़ा मैं बनाती हूँ लोगडावन में मैंने दो रवानी अपनी तरीके से ही मैं बनाती हूं जैसे मुझे अच्छा लगता कि मैं मैं क्या क्या डाल सकती हूं मतलब कभी मैंने देखके शहार कभी निह भनाया तो भाबी मुसे थैती chem Congratulations बहुत अच्छा भी उसका गोल बनाती लेकिन अभी महना चला है तो हम लोग अभी प्याज और लहसन नहीं का रहे हैं जब तक पंडीजी को खिचोडी नहीं देते हैं तो इसलिए मैंने उसमें सिंपल सही घोल बनाया हुआ है और ब्रेट कट करने के बाद मैं यहाँ पर आलू मेश कर रही हूँ और आलू भी इतने गरम हो रहे थे लेकिन क्या करूँ अब काम तो करना ही था तो भावी मेरी हैल्प कर रही थी और जब भी कुछ ऐसे इस तरीके जुते हैं मैं दोते हैं नहीं दोताने के चाहिए हैं यृठ आइ McH always happy Master चछ खाली काट कर दे दिंगी तफाला है , यहां पर काट ने हैं जो चाहिए खिक टोट कर दोगा मुझे शफाली स्टाव जो यहां बाड़े हैं मेर्च अपर मेर्च सली था था नूभ चरण अट जो अच्छा कर अच्छा कर दो गाया अच्छा एक गड़ता है् मैं जो भी चीज बनाती हुआ तो पहले चकती जरूनों तो यह देखो बेरी आदती यही है तो बस उसके बाद फिर पता चल जाता नहीं कि नवक कम हो रहा है यह जैसा भी हो रहा है तो बस यहां पर देखिए मेरी स्टॉफिंग भी जो है तैयार होगी है और जैसे हम लोग बनाते है आलो के पराठी के लिए सेम वैसी बनाया है मैंने और बहुत मतलब स्पाइसी हो रहा था अब फटा फट से मैं इसमें स्टॉफिंग भर लूंगी और जो मैंने भाबी ने आलो बोईल करके रखे वेतना तो मुझे लग रहा था कि स्टॉफिंग ना कम हो जाएग और भाबी जो है कभी वर्तन सजारी थी कभी चीजे जो है इधर उधर कर रखी थी मैंने वह सई कर दी और उनकी ममी का फ़ॉन आया था वह बात कर रही थी तो चलिए फिर यहां पर जो है फटाफट स्टॉपिंग हर लेती हूँ तो यह सब मैंने भाद दिया स्टॉफिंग अब इसको हम डिप करेंगे बेसं की रूल में तो यहां पर सबकुछ राड़ी करने के बाद मैं जो है ब्रैट पकोड़ा तलने भी लगए थी और एक ब्रैट पकोड़ा मैंने तल भी रिया था और दूसरा मैं आपको यहां पर दिखा रही हूं कि देखो मैंने कितने अच्छे से जो है ब्रैट पकोड़ा तल दिया है और सच में बहुत अच्छे तरीके से मुझसे बन रहे थे और क्यूंकि इन में टाइम लगता है वैसे भी पता है 15 या 16 ब्रैट पकोड़े थे जो मुझे तलने थे और काफी सारा ट पकड़ा हुआ था तो चलिए फिर फटाफट से ब्रैट पकोड़ा तलते हैं आप देखिए अगर आपको यह वाली वीडियो अच्छी लगए नहीं तो वीडियो को लाइक करेगा शेयर करेगा चैनल पर नहीं तो प्लीज मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्काइब करिएगा तो बस यहां पर मैंने सारे ब्रैट पकोड़े तल दिये थे और भावी का काम हो गया था बाटने का शुरू क्योंकि चाची के वहां भी देना था हमारे घर में भी देना था और अगल बगल के हमारे पडोसी भी रहते हैं तो उनको भी देना था और थोड़ा सा जो मेरा घ चाई पकोडी और ब्रैट पकोडा खाएंगे तो बस हम लोग अपना मेरा इतना हिस्सा है दो ब्रैट पकोडा और पकोडी और तमाटा सॉंस और चाई तो आईए आप भी खाईए तो ही देजिए तो बस यहां पर मैं और जी क्यासा खाने लगे थी क्योंकि मुझे भूक लगे थी तो मेरा तो सिर्फ बनाने का काम था बनाने का और खाने का बस यहां पर मैं फटाफट से खाऊंगी और उसके क्या थे बाहि नाने का भावी के फिर आव तो भावी के जाओ घर से आने के बाद मैंने फोड़े सो जाऊंगी देखे रहता वाजै किमी नीद आरी थी और रहुकि अपानी कोई फिक्स थाइम नहीं नहीं हो रागिए जलती आ जा रहाए तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है इस वज़े से पानी का वेट करते रहते हैं और बार बार देखते रहते हैं कि कहीं पानी आतो नहीं गया है क्योंकि ये पानी का आने का भी टाइम कुछ बता नहीं है और जाने का भी कुछ टाइम बता नहीं है तो बस पानी भानी भरने के बाद चार बज गे थे तो फिर मैं तो बस यहां पर से धूप जाने वाली थी तो मैंने सुचा कि चलो कपड़े उठा देती हूं कुछ कुछ कपड़े थे जो अंगी ले थे करन की क्योंकि उसने काफी लेट में कपड़े दोए थे और फिर जो दूप चले जाती है ना तो फिर कपड़े थंडे हो जाते हैं तो और बस उसके बाद से मैंने का के चलो मैं इसी को जो है ही परी फोल्ड करके नीचे लेके जाऊंगी क्योंकि मैं हमेशा ऐसी करती हूं मतलब यहीं से छट से फोल्ड करके ले जाती हूं अगर में पास टाइम होता है तो और हवा भी चल रही थी काफी तो पापा के कपड़े रखने के बाद मैं आगी थी टीवी वाले रूम पे हमारा सूफा जो है यही लगा हुआ है और यह हमारा काफी चूटा कम रहा है मतलब यहां पे सिर्फ सूफा और टेबल वगेर ही आती है इससे मतलब एक्स्टा और कुछ यहां पर नहीं आ सकता और पता है मैं हमेशा मतलब जब भी सोफे के कवर अगर मुझे लगाने होते हैं तो मेले बहुत डिफिकल्ट काम है क्योंकि मैं हमेशा कंफ्यूज जाती हूं कि कौन सा उपर का है पार्ट है कौन से नीचे का पार्ट इस तरीके काम जो है ना नताशा करती थी तो देखो मैंने पहले उपर का लगा रहे थी फिर वह निकाल के अब नीचे का लगाती हूं कि अच्छे तरीके से मुझे कोने कोने दबाने होते हैं और जो हमारा ये सोफे का कवर है ना वह हमारे सोफे से थोड़ा सा बड़ा है पुल जात है पापा रहे साम को काफे देर तक तरीको करना होता है तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा साइथ से तो आ स्ट्वक्त दबाना पड़ता है यह साइट साइट्से है तो बड़ी मसकत के बाद मतलब सोफी कवर को उल्टा करने के बाद मैंने आपर फाइनली लगा ही दिये हैं तो बता मैं इस तरीके काम करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है तो मुझसे ना कीचन में कितने भी काम कर वालो मैं वो कर दूंगी तो चलिए फिर अब सामक खाने की तयानी भी करते हैं और वीडियो का यह परी भी एंड कर देते हैं तो नौदस मिनट की तो हो गई है मेरी वीडियो और मिलते हैं आप से एक नए व्लोग में तब तक के लिए बाई